सब्सक्राइब और एक और वीडियो के अंदर आपका स्वागत है फिलाल जो यह दो चाबिया आप मेरे हाथ में देख पा रहे हो यह चाबिया हमारी ब्लॉंग करती है इस प्रोड़क को यह आपके सामने 2024 मार्त सुजुकी फ्रॉंक्स और आप ऑफिशली कह सकते हो कि इसका दार के डिशन मतलब कि यह ब्लैक कर इन अलॉइस के साथ बड़ी है एकदम डार वाइब देता है कौन सा वेरियंट वह आपको बता देता हूं यह इसका जीटा वेरियंट टर्बो आटमेटिक जो कि आपको को कॉस्ट करेगा ऑल्मॉस्ट 11.96 लैक फीज 11,96 रुपे एक श लाते हैं उनमें समय यही चाब आती हैं बिडोस को लॉक करने के लिए बेटन है और इस मेटल पेम के अपनी फिसीकल की मिल जाती है सेम चाब हैं दोनों सेम कंटोस के साथ है अब इनको रख लेते हैं पॉकेट में प्रोडक्ट की बातचीत करें तो यह आपकी स्क्रीन की मैं इसके डामेशन जो हो शो कर दी हैं देख लेना कितनी लेंध है कितनी विर्थ है कितनी हाइट है अब यह आगे से बातचीत करते हैं फ्रंट में देखोगे तो एक तो यह चीज की ब्लैक कलर है बढ़िया लग रहा है मतलब एक स्टांस जो है गाड़ी का वो नजर आ र ही है वह इस तरीके से प्रोफाइल बहुत एक्ग्रेसिव लग रही है इस कलर के अंदर बाकी सामने से आप देख लो यह कुछ इस तरीके से क्रोम टीटमेंट्स आपको मिल जाता है मतलब है तो एक पेंट जौब यह बट ऐसा लग नहीं रहा क्योंकि इस गाड़ी को पर चीजे आती है वह इस गाड़ी की क्लर को प्लस पंट दे रही है क्योंकि आप देखो तो इस कलर पर भी यह क्रोम अगर सेम आता हर अगर आपको अच्छा लगता है यह बी सुजुकी का लोगो है ग्रिल जो है पहले से से इगलो सी ब्लेक आती है तो यह भी चार चाम लगा नमझे और कलर में भी अच्छी लग रही है सैट में क्लैडिंग वज़ा है जो है अच्छी ठीक लेटिंग मिलती है जो कि अच्छी भी लगते हैं गाडी को पर और ठोड़ा एक काफी मेच और सा स्टांज देती है वागि हैं बारकि हाँ बात चीत करें तो गुडियर के टाय बट ऐसा कुछ है नहीं यह सारी चीज़े से मैंसी ही आती है हर क्लर के उपर पाश यहां पर एक ब्लैक क्लर ने थोड़ा चार चान लगा दिया है आगे डिस पीछ आपको ड्रम बेक्स मिलती है इस गाड़ी की ग्राउन क्लेंस मिलती है जो कि इस तरीके की गाड़ी के लिए बढ़ी है मतलब इस तरीके की गाड़ी के लिए भी क्या किसी भी गाड़ी के लिए बहुत जाद हो जाती है तो ग्राउन क्लेंस के विज़े से गाड़ी आपको इश्यू नहीं देगी बागी बागी बॉड़ से और पीछ एक साड़ा होगे तो स्पोईलर स्टॉफ लेंब वाशर डिफॉगर वाइपर सारी चीज़ यहां पर दिया हुए है कनेक्टि टेल लेंब्स है फ्रॉंक्स यहां पर मैंशन है स्मार्ट हैब्रिड यहां पर मैंशन है और जो रिवर्स कैमरा वो यहां पर आपको देखने के मिल जाता है रेफ्लेक्टर से है चार पारकिंग सेंसर से है और यहां पर भी आपको इस थोड़ा सेलवर टीटमेंट दिया हुआ है बूट के बाद चीत करें तो हाँ पर मैगने इसका टायर सेक्षन में आपको बता हुए इसके फ्लैश ओन करें तो यह आपको मिलता है 195 60R 16 16 और चोड़ाए भी सेम ही है तो बड़ी आप बूट स्पेस आती है अब इसको कर देते हैं बंद और अभी चलते हैं गाड़ी के इंटियर में तो यहां पर आप देख लो हाँ बडिया कॉंबनेशन मनाती है इसा आपको मतलब ऐसा अगवर सानी लेगा कुछ भी ऐसा निलेगा कि एलग कोंटरास दे रहा हो तो बडिया चीज़ें हैं पर डॉट ट्रिम की बाद चीट करें तो डूल शेड में हैं चीज़ें हैं यह पर ब्राउन ब्लेक का बडिया कॉ देख सकते हो बडिया पोस्ट्रिंग वेरें की दिवी है बाकी यहां पर ट्रेक्शन कंट्रोल की बटन है आइडेल स्टार्ट वाली बटन है और लाइट लेवलिंग डाइल है नीचे दो पैडल से क्योंकि यह आप देख रहे हो डेड पैडल के लिए अलग से प्लेस्में यह न अपनी गाड़ी की थोड़ी बड़ी सी लगे और एक चोटा एंजन हो को दिक्कत नहीं आपको 1.5 तक नहीं जाना 1.2 में आपको एक रिलाइबल एंजन चीए जिस पर आप ट्रस्ट कर सको तो भी आप यह तो टर्बो चार्ट इन के साथ है बाकि इसमें आता है 1.2 सब्सक्राइब तो वह भी आप कंसिडर कर सकते हो यह मैं आपको भी ओन कर दिखा दा हूं यहां पर आती है इंजिन स्टार्ट स्टॉप बटन जैसे मैं एक बार ऐसे प्रेस कर दूंग और स्टेरिंग वील जो है अनलोग हो जाता है इन्फोटेन्मेंट सिस्टम जो आता ह है यहां पर यह ओन हो जाता है कुछ इस तरीके से और सेकंड टाइम जब मैं स्कॉन कर देता हूं तो यह सारी चीज़ें हैं पर ओन हो जाती है आप देख सकते हो एसी वगयरा यह क्लस्टर के अंदर लाइट आ जाती है यहां पर डूल डाइल्स आपको मिलते है आर पियम क क्या है और रूल वह जितनी जुँर हैं तो यहां प्र लिक हो जाता है Singapore देख सब्सक्र्षाइब तो यह आपको पसंद रहेंगे थोड़ा पावर को मतलब तो ठोड़ा ने न्दर है वा powerful in और चला सकते हो जब आपका मन के अर्याव करने का मैनुवल तरीके से आपको चलाना हो तो आप अपने हास से गेर शेफ्ट कर सकते हों से माइनस और प्लस तो एक अच्छी चीज मुझे लगते परसनली किसी को पसंद आती किसी को नहीं भी आती है बागी हाँ पर फ्लैट तो फिक दोनों आपको मिल जाते हैं यह भी अच्छी चीज है बागी डैशबूर्ड एक सेगंड दिखाता हूं उपर से हैल लाइनर आप देख लो पहले तो थोड़ा लाइटर सेड में ही है बागी ओवरल जो गाड़ी का केविन है नीचे का तो आप देखो को जादा तर इस तरीके से शांदार और यहां पर वैंटी मिल जाती है और इधर की साइड को टिकेट होल्डर वगएर जो है वो नहीं दिया हुआ है यह है डैशबूर्ड का ओवरॉल लेयाउट वगएर आप देख सकते हो कुछ तरीके से मिल्टीपल लेयर्स है जो की अच्छी लगती इधर उदर फैकने पड़ रहे है तो वह भी इसके बारे में एक अच्छी चीज है बीच में एक इन्फोटेन्मेंट सिस्टम आपको मिलता है टस्क्रीन जो की एंड़र और टेपल कारपले के साथ आएगा टॉप नौच नहीं है यह इससे अपर वेरियंट में जो इसका अ शाश्यним तो यह सारी चीजें हैं से कुछ रहाएं तो प्लीज पूचना कामेंट्स में अभी इसके पीछية लिए लिए पीचे वाली सीट पर कितना comfort है किया space है क्या क्या चीजे हैं उनके यह करके मुझे बात चीज करता है वागि क्या ख्याल है इस interface के बारे मुझे बताना अभी जलते हैं डाइक ली पीछे और अभी पीछे चलते हैं तो से पहले एक चीज और देख लो यहां पर आपको light देख रही होगी यह जो डूर्स के नीचे आपए तो यह पड़ले हमस आपको मिल जाते हैं यह अच्छी चीज है तो अच्छी लगते फीचर्स तो देख़ो गाड़ी के अंदर कितनी है क्योंकि इस मामले में ये गाड़ी आपका डेफिनेटली जो है दिल जीत लेगी बढ़िया सॉलिड थर्ड आती है मतलब एक सैटस्वेक्शन जो मिलना चाहिए वो आपको मिलेगा आगे वाली सीट मेरी हाइट के साब सेट इस इसे पांच नो और यहां पर आप लेग रूम देख सकते हूं कितना है मिरे पास आराम से पूरे पैर फैला है हुए इस टिल आप देख लो कितना है थारू में कोई शुनिए है है रेरीश इवेंट्स है है यहां पर यह पोर्ट्स आपको मिल जाते हैं तो एक यूएस भी है और एक टाइप सी है तो फोन बगए रखने के लिए थोड़ी स्पेस भी मिल जाती साथ नहीं पॉकिट है यहां पर भी यहां पर एक दो तीन चार पांच एड़ेस्टिड एड्रेस्ट हैं त्री परण शीट बेल्स प्रॉपर दियो हैं ब्राउन और ब्लैक का कॉमनेशन है तो अच्छा है जो वाइब है और जिस तरीके का प्रेक्टिकल सेग्मेंट यह है जो मतलब कवर करती है मेंली तो लोगों को पसंद आ रही है बहुत ज्यादा स्पेस में साइज में प्राइज में तो लोग रिलेट कर पा रहें से और इसी वज़ा से यह क्रीम प्रोड़क्ट बनती जा यहां पर आपको मिल जाती है इंजन की बाद चीट करें तो यहां पर सीधा सीधा मेंशन है बूस्टर जैट सिजुकी तो यह वन लीटर का टर्बो चार्ज पैटॉल इंजन है जो कि आपको डिवलोप कर देता है और इसको एक बंद कर लेता है फिर मिलते हैं फटा-फट स सब्सक्राइब के सामने 2024 मार्द सिजुकी फ्रॉंक्स जीटा टर्बो 80 और या फिर कहलो इसके अंदर भी इसका डार्क एडिशन मतलब जो कि आजकल बहुत जादा पॉप्लर है लोगों काफी जादा पसंद आती है इसे चीज़ें जो मतलब ऐसा नहीं सिर्फ कलर ना हो कल करते हैं तब तक के लिए बाबाई